हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार बीएड एंट्रेंस के जितने भी स्टूडेंट एग्जाम दिए थे उन सभी का रिजल्ट तो प्रकाशित हो चुका है, बट आप लोगों का काउंसलिंग का भी डेट जारी हो चुका है दोस्तों। तो चलिए अपने ही स्मार्टफोन से आप लोग कैसे कॉलेज चॉइस कीजिएगा तो आप लोग को लाइव प्रूफ हम बताते हैं। तो सिंपल सा अपने ही मोबाइल फ़ोन में कोई सा ब्राउज़र ओपन करेंगे और उस सर्च बार में सर्च करेंगे बीएड एंट्रेंस। जैसे ही सर्च कीजिएगा तो बीएड एंट्रेंस का ऑफिशियल website नीचे ओपन होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है बिहार बीएड। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा एक नया विंडो पॉपअप ओपन होगा। तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके मोबाइल को डेस्कटॉप मोड कर लेना है दोस्तों। जैसे ही डेस्कटॉप मोड कीजिएगा उसके बाद फिर नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों कब से कब तक किया जाएगा, यहाँ पे डेट दिया हुआ है online registration for choice preference of a college institute तेईस चार दो हज़ार तेईस टू तीन पाँच दो हज़ार तेईस। उसके बाद दिया हुआ है display of a college allotment of a first round. तो अलॉटमेंट राउंड फर्स्ट राउंड कब जारी होगा तो नौ पाँच दो हज़ार तेईस को। और पेमेंट फी फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट में कितना लगेगा तो वो जारी होगा दस पाँच दो हज़ार तेईस से बाईस पाँच दो हज़ार तेईस तक। उसमें फर्स्ट राउंड में तीन हज़ार लगेगा। उसके बाद नीचे देखिए paper verification and admission of a first round at, इसका डेट कब से है तो दस पाँच दो हज़ार तेईस से पच्चीस पाँच दो हज़ार तेईस तक। तो चलिए दोस्तों इसके नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके बताते हैं नोटिफिकेशन में क्या है गाइडलाइन फॉर काउंसलिंग। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके स्मार्टफोन में एक पीडीएफ डाउनलोड होगा गाइडलाइन के लिए। तो ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या लिखा है। तो यहाँ पे लिखा गया है वर्ष या बीएड कोर्स में प्रवेश लेने के इच्छुक सभी सफल आवेदकों के लिए काउंसलिंग के लिए पंजीकरण करना आवश्यक है। उसके बाद नीचे क्या दिया हुआ है, यह भी ध्यान रखें कि महाविद्यालय का चयन एवं वरीयता एक बार ही प्रक्रिया है। उसके बाद फिर तीन नंबर में लिखा है एक बार किसी अभ्यर्थी को कोई महाविद्यालय आवंटित हो गया है तो उन्हें आगे की काउंसलिंग में शामिल नहीं किया जाएगा। उसके बाद चार नंबर में क्या बोला है, आरक्षण रोस्टर केवल सरकारी और अंगीभूत महाविद्यालयों में ही लागू है। उसके बाद पाँच नंबर में बोला कि अल्पसंख्यक महाविद्यालय में पचास प्रतिशत सीटें संबंधित अल्पसंख्यक अभ्यर्थी के लिए आरक्षित है। उसके बाद छः नंबर में बोला एक या सभी विश्वविद्यालयों से कम से कम तीन कॉलेज का चयन करना अनिवार्य होगा। दोस्तों यही सब जानकारी है, इसे आप लोग अच्छा से रीड कर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद कॉलेज चॉइस कीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग ज्वाइन करके या पीडीएफ ले सकते हैं, नहीं तो यहाँ साइट से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है गाइडलाइन फॉर काउंसलिंग। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद आप लोग को यहाँ डाउनलोड रिजल्ट यहाँ पे लॉगिन करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा लॉगिन का ऑप्शन आ चुका है दोस्तों। तो यहाँ पे साइनिंग पर क्लिक करना है। जैसे ही साइनिंग पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे ईमेल और यूजर आईडी दे के लॉगिन कर लेना है दोस्तों। तो चलिए लॉगिन कर लेते हैं।
देखिए लॉगिन हो चुका है दोस्तों। उसके बाद स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए फर्स्ट में माय एप्लीकेशन लिखा हुआ है, यहाँ पे प्रीव्यू फॉर्म लिखा हुआ है, यहाँ पे कॉलेज प्रीफरेंस पेमेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पेमेंट लिखा हुआ है। तो हम क्लिक करेंगे यहाँ पे पहले registration for choice filling and preference of college, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद एक न्यू विंडो ओपन हुआ। तो यहाँ पे प्लस का आइकन जहाँ पे लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद फिर एक नया विंडो ओपन होगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे सबसे पहले यूनिवर्सिटी नेम चूज करना है। आप जिस भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, जिस यूनिवर्सिटी के तहत कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं वो चूज करेंगे। यहाँ पे जैसे हम चूज करते हैं भूपेंद्र नारायण मंडल यूनिवर्सिटी मधेपुरा। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज चूज करेंगे, जिस भी कॉलेज को देना है। यहाँ से दोस्तों चूज करने के बाद ऐड वॉच लिस्ट करना है। ऐड वॉच लिस्ट जैसे ही कीजिएगा उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे जितने भी कॉलेज चूज किए होंगे यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स में चेक कर देना है। उसके बाद सेव कर देना है। जैसे ही सेव कीजिएगा आपका प्रेफरेंस सेव हो जाएगा। उसके बाद फिर एक नया विंडो ओपन होगा। देखिए यहाँ से दोस्तों आप प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट प्रीव्यू। जैसे ही कीजिएगा आपका प्रिंट प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। देखिए दोस्तों ओपन हो चुका है। जितने भी कॉलेज आप चॉइस किए हैं यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ से प्रिंट करके आप लोग रख भी सकते हैं। यहाँ से सेव करेंगे और सेव हो जाएगा आपका पीडीएफ मोबाइल फ़ोन में। उसके बाद चलिए दोस्तों अब चलते हैं, आना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो होम पे फिर चले जाएंगे। होम पर जाने के बाद फिर यहाँ से हम पेमेंट कर लेंगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे पेमेंट का विंडो ओपन होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ओपन हो चुका है पेमेंट। पेमेंट आप किस टाइप से करना चाहते हैं तो ऑनलाइन, इसमें net banking, debit card, SBI net banking, net banking आप जिस माध्यम से करना चाहते हैं वो कर दिया है, कितना चार्ज कटेगा और कितना लगेगा। तो यहाँ प्रोसेस टू पेमेंट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा पेमेंट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ से पे नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए पेमेंट मेथड ओपन हो गया है। यहाँ से अपना एटीएम कार्ड का कार्ड नंबर डायल करना है, उसके बाद एक्सपायरी डेट डायल करना है, उसके बाद कार्ड नेम डायल करना है, उसके बाद सीवीवी नंबर डायल कीजिएगा, उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उसके बाद सेव कर देना है।